Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि वीडियो में हम बात करेंगे एक और नई वैकेंसी की। जी हाँ, नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल College जबलपुर के द्वारा पैरामेडिकल स्टाफ की वैकेंसी निकाली गई है। कुछ पोस्टें इसमें गैर शैक्षणिक संवर्ग की भी रहने वाली हैं, कुछ पोस्टें इसमें पैरामेडिकल स्टाफ की भी रहेंगी। तो फ्रेंड्स, किस प्रकार की ये भर्ती है आप सभी को बता दूं, परमानेंट वैकेंसी निकाली गई है नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल College जबलपुर के द्वारा। और कौन-कौन सी पोस्ट इसमें रहने वाली है, पैरामेडिकल स्टाफ की कौन सी पोस्ट है और गैर शैक्षणिक संवर्ग के अंतर्गत कौन सी पोस्ट निकाली गई हैं, जिनके लिए कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, लास्ट डेट क्या है, सैलरी आपको क्या मिलेगा और सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है, इन सारी टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको लिए चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर। ये जो नोटिफिकेशन आप देख रहे हैं दस दो दो हज़ार बाईस को रिलीज़ हुआ था। हालांकि वेबसाइट पर ये हाल ही में अपडेट हुआ है नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल College जबलपुर से। इसमें विज्ञप्ति सूचना जारी की गई है जिसमें आप देखेंगे मध्य प्रदेश शासन चिकित्सा शिक्षा विभाग मंत्रालय भोपाल के ज्ञापन क्रमांक इतने द्वारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल College जबलपुर में स्वशासी चिकित्सा महाविद्यालय चिकित्सीय सेवा आदर्श सेवा नियम 2018 एवं संचालनालय चिकित्सा मध्य प्रदेश भोपाल के पत्र क्रमांक इतने द्वारा सह चिकित्सीय संवर्ग एवं गैर शैक्षणिक संवर्ग की अनुसूचियों के आधार पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल College जबलपुर के निम्नलिखित पदों हेतु अनुसूची में निहित निर्देशानुसार पदोन्नति सीधी भर्ती से भरे जाने वाले पदों पर मध्य प्रदेश के समस्त शासकीय स्वशासी चिकित्सा महाविद्यालयों में कार्यरत इच्छुक योग्यताधारी कर्मचारियों से दिनांक दस तीन दो हज़ार बाईस समय पाँच बजे तक आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, परमानेंट वैकेंसी है आपकी। इसकी जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो है दस मार्च दो हज़ार बीस, दो हज़ार बाईस शाम पाँच बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं। ऑफलाइन फॉर्म आपके भरे जाने हैं। अब पोस्ट हम देखते हैं और कौन-कौन अप्लाई कर सकता है वो भी हम देखेंगे। यहाँ पे पदनाम लिखा हुआ है, रिक्त पदों की संख्या लिखी हुई है, राज्य स्तरीय रोस्टर अनुसार रिक्त पदों की संख्या आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो इसमें आप देखेंगे पहली जो पोस्ट है वो है कार्यालय अधीक्षक की, दो पोस्टें हैं जो कि एक ओबीसी से है और एक जनरल से है। इसके बाद सहायक ग्रेड एक की पोस्ट है, चार पोस्ट इसकी हैं। लैब टेक्नीशियन की बत्तीस पोस्टें यहाँ पे निकली हुई हैं। तो ये फ्रेंड्स पैरामेडिकल से हो गया हमारा। लैब टेक्नीशियन की कितनी पोस्टें हैं, बत्तीस पोस्टें यहाँ पर लैब टेक्नीशियन की निकली हुई हैं। सहायक ग्रेड तीन की छः पोस्टें हैं। फ्रेंड्स अब हम देखेंगे शैक्षणिक योग्यता क्या मांगी जा रही है आपसे इन पोस्टों के लिए। तो पदनाम में आप देखेंगे कार्यालय अधीक्षक का है, इसके लिए क्या आपसे क्वालिफिकेशन मांगी जा रही है। तो सहायक वर्ग एक लेखापाल के पद पर आपके पास दस वर्ष का कार्यानुभव होना चाहिए। अगर आपके पास अनुभव है तो आपको छत्तीस हज़ार दो सौ रुपये यहाँ पर लेवल नौ के तहत वेतनमान मिलेगा। ऐसे ही सहायक वर्ग एक की पोस्ट पर आपको सहायक ग्रेड टू की पोस्ट के पर पाँच वर्ष का कार्यानुभव होना चाहिए और आपको लेवल सात के तहत अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये यहाँ पर सैलरी मिलेगा। ऐसे ही लैब और टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए क्या मांगा जा रहा है तो वो हम देखेंगे।
लैब असिस्टेंट के पद पर पाँच वर्ष का कार्यानुभव एवं मध्य प्रदेश सह चिकित्सीय परिषद द्वारा विहित योग्यता आपके पास होना चाहिए, तो आप लैब टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपको लेवल सात के तहत अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये पेमेंट मिलेगा। और अगर आपके पास पाँच वर्ष का अनुभव नहीं है तो यहाँ पे एक और आपको ऑप्शन दिया जा रहा है, अथवा में आप देखेंगे आपका बायोलॉजी, केमिस्ट्री तथा फिजिक्स में दस दन धूप प्रणाली में बारहवीं परीक्षा उत्तीर्ण, तो आपके पास ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए पीसीबी से, और मान्यता प्राप्त संस्थान से पैथोलॉजी टेक्नीशियन का डिप्लोमा डीएमएलटी अथवा क्लिनिकल बायोकेमिस्ट्री का डिप्लोमा या माइक्रोबायोलॉजी का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। और एमपी पैरामेडिकल काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए, तो आप लैब टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी आपको मिलेगा अट्ठाईस हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ लेवल सात के तहत। अब सहायक वर्ग तीन का है तो भृत्य के पद पर आपके पास पाँच वर्ष का कार्यान्वयन होना चाहिए और ट्वेल्थ आपको पास होना चाहिए। और अगर ये नहीं है तो इसके बाद आपको अब ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए और मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कंप्यूटर एप्लीकेशन मतलब आपके पास डीसीए होना चाहिए और मध्य प्रदेश शासन द्वारा आयोजित कंप्यूटर दक्षता प्रमाण पत्र सीपीसीटी हिंदी टंकण के साथ उत्तीर्ण होना चाहिए। तो आप सहायक वर्ग तीन की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आपको पर मंथ लेवल सात के तहत उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगा। भृत्य का यहाँ पे एक दिया हुआ है नोट, जिसे आप चेक करेंगे। सामान्य प्रशासन विभाग के पत्र क्रमांक कितने दिनांक एक जुलाई 2013 के दिए गए प्रावधान अंतर्गत सहायक ग्रेड तीन के पद पर पदोन्नति इस शर्त पर दी जाएगी कि नियुक्ति उपरांत दो वर्ष की समयावधि के भीतर सहायक ग्रेड तीन के पद अनुसार अर्हता प्राप्त की जावे। इस अवधि में कोई परीक्षा उत्तीर्ण न किए जाने से परीक्षण अवधि आगामी तीन वर्ष तक के लिए बढ़ाई जा सकेगी, किंतु ऐसे मामले में कुल परीक्षण अवधि पाँच वर्ष से अधिक की नहीं होगी। यदि पाँच वर्ष में परीक्षण अवधि से संबंधित कर्मचारी यह योग्यता प्राप्त नहीं की जाती है तो उसे उसकी मूल चतुर्थ श्रेणी के पद पर प्रत्यावर्तित किया जाएगा और पैंतालीस वर्ष से अधिक आयु के चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों को इस शर्त से छूट प्रदान की जाएगी। और मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपके पास कंप्यूटर का पत्रोपधि हो और सीपीसीटी आपके पास होना चाहिए। अब यहाँ पर लैब टेक्नीशियन का दिया हुआ है तो इसे भी हम रीड करेंगे नोट। लैब टेक्नीशियन में लैब असिस्टेंट उपलब्ध होने पर, सहायक ग्रेड तीन में भृत्य उपलब्ध होने पर उन्हें ही सर्वप्रथम प्राथमिकता दी जाएगी। तो मेन पॉइंट यही है कि जिन्होंने यहाँ पे अनुभव है जिनके पास, जैसे अगर लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी है और लैब असिस्टेंट उनको मिल जाता है जिसने पाँच वर्ष काम किया है गवर्नमेंट College में, तो उनको यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी, ना कि डीएमएलटी वालों को दी जाएगी। महिला उम्मीदवारों हेतु आरक्षित पदों पर महिला उम्मीदवार आवर उपलब्ध न होने पर ओपन कैटेगरी के कैंडिडेट से पद भरा जाएगा। आवेदन शुल्क है जनरल वालों के लिए ग्यारह सौ रुपये और अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति के लिए नौ सौ रुपये, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी के लिए एक हज़ार रुपये का डी डी बनवाना है या एड्रेस यहाँ पर दिया हुआ है।
इसके अलावा कुछ और पॉइंट्स दिए हुए हैं जिन्हें आप रीड कर सकते हैं। चयन प्रक्रिया हम देख लेते हैं। मध्य प्रदेश स्वशासी चिकित्सा महाविद्यालय चिकित्सीय आदर्श सेवा नियम 2018 के बिंदु क्रमांक सात में सीधी भर्ती के रिक्त पदों को पूर्ति के लिए कार्यकारिणी समय समय पर संकल्प पारित कर निम्न में से किसी भी एक या अधिक मापदंड अपनाने का निर्णय ले सकेगी। कार्यकारिणी समिति के चिकित्सा महाविद्यालय में की गई सेवा अवधि का मूल्यांकन, साक्षात्कार या लिखित परीक्षा। अभी कोई डिसाइड नहीं हुआ है कि आपका सिलेक्शन कैसे होगा, ये फॉर्म डालने के बाद ही होगा। ये तीन आपके हो सकते हैं, या तो आपके काम का मूल्यांकन किया जाएगा या इंटरव्यू रहेगा या आपका राइटिंग टेस्ट भी हो सकता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको आवेदन का प्रारूप भी मिल जाएगा, इस प्रकार से आप देख सकते हैं। तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। यही थी फ्रेंड्स जानकारी जो कि मैंने आपको देना आवश्यक समझा। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।